नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको छोटी सी क्लिप दिखाना चाहूँगा जो आप अपनी स्क्रीन पर अभी देख सकते हैं। जी हाँ, ये आपको लग रहा होगा कि कोई एस्ट्रॉइड है या फिर कोई धूमकेतु है या कोई छोटा मोटा तूफान है जो ऐसे ही दिख रहा है। तो लोग इस वीडियो को बना रहे थे, शुरू में उन्हें भी ऐसा ही लगा कि ये कोई एस्ट्रॉइड है जो अंतरिक्ष से गिर रहा है और जब वो पृथ्वी के वायुमंडल में गिरता है तो इसी टाइप से जलता है। लेकिन शाम होते होते सब कुछ साफ हो गया कि ये कोई एस्ट्रॉइड या कुछ मीटियोर वगैरह नहीं था। ये था दुनिया की सबसे ताकतवर मिसाइलों में से एक Trident two submarine launch ballistic missile, जिसे दुनिया की सबसे बेहतरीन एस एल बी एम भी कहा जाता है। और इसे दागने की जो टाइमिंग है वो बहुत इंटरेस्टिंग है। आप टाइमिंग मैं आपको बताता हूँ, आप खुद समझ जाएंगे। अब उससे पाँच दिन पहले जो बाइडन कहते हैं कि हम चीन के साथ मतलब कि बातचीत के दरवाजे खोलेंगे, बातचीत करेंगे। उसके तुरंत बाद चीन बाइडन की सारी बातचीत को धता बताते हुए ताइवान के अंदर अपने लड़ाकू विमान घुसा देता है। इसके बाद दोनों देशों के बीच में बयानबाजी होती है। उसके तुरंत बाद होता क्या है कि अमेरिका अपनी जंगी बेड़े को भेजता है दक्षिण चीन सागर में, और फिर कल प्रधानमंत्री मोदी और जो बाइडन के बीच में लंबी बातचीत होती है फोन पर। और उसके तुरंत बाद आज सुबह अमेरिका अपनी सबसे ताकतवर मिसाइलों में से एक Trident टू को दाग देता है। हालांकि जब ये मिसाइल दागी गई तो सबको लगा कि ये ब्रिटेन ने किया है, क्योंकि जो अटलांटिक महासागर में जितने भी टेस्ट होते हैं फ्लोरिडा के तट के पास, वहां पर ब्रिटेन करता है ज़्यादातर टेस्ट या फ्रांस करता है। लेकिन जो अमेरिका करता है वो पैसिफिक सी में, यानी कि जो चीन और अमेरिका के बीच का जो पूरा समुद्री एरिया है वहीं पर हमेशा से करता आया है। लेकिन यहाँ पर अमेरिका सीधे सीधे चीन को निशाना बना रहा है। कैसे? अमेरिका यहाँ पर संदेश ये दे रहा है कि जो हमारे ईस्ट कोस्ट पर जो रूस के लिए मिसाइलें तैनात की गई हैं वो दरअसल चीन तक भी पहुंच सकती है। कैसे? Trident टू की जो रेंज है वो है आठ हज़ार किलोमीटर, लेकिन इस टेस्ट में जो Trident टू वो आठ हज़ार दो सौ किलोमीटर तक पहुंची है। तो अमेरिका ये सीधा सीधा बताना चाहता है कि हमारी दुनिया भर में मिसाइल कहीं पर भी हो, लेकिन वो अपनी पहुंच चीन तक रखती है और चीन को इस बात को जान लेना चाहिए कि अगर वो ज़्यादा अग्रेशन दिखाता है तो उसे मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। और अमेरिका ने एस एल बी एम ही क्यों लॉन्च की, यानी कि सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल को ही टेस्ट क्यों किया, इसका भी एक बड़ा कारण बताया जा रहा है। दरअसल अभी दो दिन पहले चीन ने एक एंटी बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम को टेस्ट किया था और चीन ने कहा था कि अगर कोई भी देश अब हमारे ऊपर बैलिस्टिक मिसाइलों से हमला करेगा तो हम उससे बच जाएंगे। लेकिन अमेरिका ने एस एल बी एम test की है, यानी कि सबमरीन से लॉन्च होने वाली बैलिस्टिक मिसाइल। उनकी खासियत ये होती है कि जो सबमरीन होती है पानी में कहीं भी हो सकती है, उसका पता लगाना बहुत मुश्किल है, और खास करके न्यूक्लियर पनडुब्बियों का। और उसके ऊपर से उनके ऊपर तैनात रहती हैं सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल, इसलिए इन्हें लोकेट कर पाना लगभग असंभव है। और अमेरिका संदेश ये दे रहा है कि आप कितने ही एंटी बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम बना लीजिए, सब बेकार हैं सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल के लिए, क्योंकि चीन का जो पूरा कोस्टल एरिया है, यानी कि समुद्री किनारा है, वो हज़ारों किलोमीटर का है। ऐसे में वो कहाँ कहाँ पर डिफेंस सिस्टम तैनात करेंगे, ऐसा करना तो असंभव है चीन के लिए। तो इसलिए चीन को ये मुंह तोड़ जवाब अमेरिका की तरफ से दिया गया है। अब आप ये भी देख सकते हैं आने वाले कुछ दिनों में कि भारत भी अपनी जो सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल है उसका टेस्ट कर सकता है, या तो के फिफ्टीन का या फिर के फोर जो सबसे ताकतवर इस समय है। और इसके अलावा आपको बता दूं कि के फाइव भी लगभग बनकर तैयार हो चुकी है, उसका टेस्ट भी किया जाना है। तो ऐसे में चीन के लिए मुसीबत आन पड़ी है, और खासकर तब से जब से जो बाइडन और प्रधानमंत्री मोदी के बीच में फोन पर बातचीत बनी है। इसके अलावा अमेरिका फिलहाल ये भी चाहता है कि क्वाड की भी एक इमरजेंसी मीटिंग बुलाई जाए, जिसमें सभी देशों के जो प्रमुख है, जैसे कि जो बाइडन, प्रधानमंत्री मोदी, स्कॉट मॉरिसन और जो जापान के प्रधानमंत्री है सुगा, सभी बैठकर बातचीत करें कि चीन पर कैसे लगाम लगाई जाए। और चीन के लिए मुसीबत यह बन चुकी है कि जो बाइडन आने वाले समय में हो सकता है कि ट्रंप से भी ज़्यादा एंटी चाइना हो सकते हैं। तो इस पूरी खबर पर आपका क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा। Thank you for watching video.